हेलो फ्रेंड्स आपका बहुत-बहुत स्वाधत है हमारे चैनल पर आज ये बला डिजाइन लेके आएं ये ग्रोशे से बनाया है डिजाइन और फ्रेंड्स ये लेडिस जेकेट गर्स टॉब लेडिस कारडिकन के लिए एक तम प्रफेक्ट डिजाइन है तो ये दिखियो कि वाई ये बनाते हैं इसको कैसे बनाया है बताती हूं और फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहले से हैं तो आपका बहुत-बहुत धन्यावाद और अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और अच्छे लग रहे हैं तो अपने फैमली मेंबर्स में अपने फ्रेंड्स सरकल में शेयर किया कीजिए ताकि वो भी आपके साथ-साथ मेरे बनाए हुए दिसाइन एंजुआए कर लें तो यह बनाने के लिए फ्रेंड्स मैंने यह बेसिक रू बना ली है तो सेकिंड रो प यह वली साइड हमारी रांग साइड है इसलिए हमने इस तरफ को पनाना है तो इसके लिए यह एक स्टिच पिछे से उठाना यह दिखिए इस तरह से दूसरा दू स्टेच हमने पिछे से उठा के बना लेने है इसके बाद यहां एक चेन बना लेंगे और यहां पर हम दू स्टेच छोड़ेंगे एक और दू और उसके बाद दू स्टेच जगाएंगे एक और दू यह दोनों स्टेच सेम पोस्ट पे दू स्टेच लगाने है इसके बाद हमने एक चेन बनानी है, यहां पर दू स्टिच छोड़ने है, तीसरे स्टिच में जाकर हमने चार स्टिच लगाने हैं, एक, दू, तीन, चार, पांच, और छे, छे स्टिच लगा लिए, यहां पर हमने, यही स्टिच लगा लिए, इसके बाद एक चेन बना लेंगे, यहां पर दू स्टिच छोड़ेंगे, और तीसरे स्टिच लगाने हैं, यहां पर एक चेन बनाएंगे, यहां दू स्टिच छोड़ेंगे, तो दू स्टिच हम ऐसे पिछे से बना लेंगे, इस तरब से ऐसे बरके, और फिर एक चेन बनाएंगे, तो दू स्टिच लगा लेंगे, नेक्स्ट रूपे आगे, यह फ्रेंट्स मैंने आपको यहां तक का यह डिजाइन बना के दिखाऊंगे इतना पॉर्शन, यहां पर दो चेन बना लेते हैं, एक दो चेन बना लेंगे, और दो स्टिच लगा लेंगे, एक और दो, इसके बाद, यह बले जो 2 स्टेच हैं इनको ऐसे आगे से उठा के बनाना है, जो पहले हमने पिछे से उठाähän से इसी तरह से, यह दिखिए ऐसे बना ले ना, पिर यहां एक चेन बनेंगी, यह बले यहां पर एक चेन बना लेते हैं अब यहां क्या करना है यह चे श्टिच है हमारे पास यह वाला एक स्टिच हमने छोड़ देना है पहले वाला पहले वाले दो स्टिच छोड़ के तीसरा स्टिच है जो इसको ऐसे बना ले उठा के इसके बाद हमने चोड़ स्टिच इसके अंदर बनाने है एक दो तीन और चार फिर नेक्स्ट यह वाला चेच हमने इठा के बना लेने हैं दो हमने नेक्स्ट यह चेन बना लेनी है यहां उसके बाद यहां पर दो stitch लगाने हैं इस तरह से फिर एक chain बनानी है तो यह दो बले यह दो नो stitch है जो इनको बारी-बारी से उठा के बनाना है फ्रेंट साइड से फिर एक chain और दो यह edge stitch यह दिखिए यह हमारी एक row complete हो गई है next row के आगें पिछे से यह इस तरह से दिखाई देता है यहां पर दो chain बनाएंगे और दो edge stitch लगा लेंगे उसके बाद एक chain बनेंगे और यह दुनों उठा के बना लेंगे stitch एक और दो एक chain यह फिर दो stitch बनाने है एक अठा सेम पोस्ट पर फिर एक chain बनाएंगे यहां पर फिर यहां पर हमने यह दो छोड़के यहां से ऐसे एक stitch उठा लेने है बीज में हमने चार stitch बनाने है एक दो तीन तो एक चार और फिर यह व्ला stitch उठा के बना लेने हैं छे के छे stitch हो जाएंगे फिर एक chain बनाएंगे और इसको ऐसे बनाएंगे फिर एक chain फिर दोनों stitch को front side से उठा के बनाना है फिर एक chain फिर दो edge stitch फिर यहां पर दो chain करके दो edge stitch फिर इन दोनों को front से उठा कर बनाना है हमने फिर एक chain यहां फिर यहां फिर यासे उठा लेंगे stitch को और चार बेज में बना लेंगे चार stitch सेंटर में आएंगे और फिर ने उठा के बना लेंगे इसको आएंगे टुर सेंटर सेंटर लेंगे आएंगे अथी स्था विर एक बनाता है हम आएंगे ले रहां सेंटर सेंटर मैं टुर वहां आएंगे जो पिर दो खिए दो ऑनाना है करते हैं? यह देखिए फ्रेंट्स डिसाइन हमारा बन गया इसी तरह से आगे बनता जाएगा अब आप बना के देखिए कैसा है और आप कमेंट करके मुझे बताएए कि किस तरह से बना है अब देखिए यह अब हो यह तरह से बना है God किके थैंस